अभिनंदन है दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। Welcome to electronic study YouTube channel. आपके शिक्षक भर्ती की अगर हम बात करें तो सुपर टेट के आपके साइंस के सिलेबस को यहाँ पर हम कंप्लीट करवा रहे हैं। ऐसे में अगर हम प्रीवियस लेक्चर के बारे में बात करें तो मांसपेशियों के बारे में आपका ह्यूमन स्केलेटन क्या होता है, मानव कंकाल, मानव कंकाल के को आप कैसे कितने भागों में आप कैटेगराइज या कितने भाग में आप ऐसे में डिवाइड करते हैं, आपके अक्षीय कंकाल, अनुबंधी कंकाल, इन सभी को लेकर के हम बात कर चुके हैं। मांसपेशियों के बारे में बात की जाए तो मांसपेशियों के जो तीन प्रकार हैं, अनैच्छिक, ऐच्छिक मांसपेशियां और हृदय जो आपकी मांसपेशियां होती हैं, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, प्रीवियस लेक्चर में इनके बारे में हम बात कर चुके हैं। यहाँ पर आज जो हम बात करेंगे, हमने आपको प्रीवियस लेक्चर में ही बताया था कि हम plant kingdom यानी कि पादप जगत को लेकर के यहाँ पर बात करेंगे। अभी आप में से जो नए हैं, फर्स्ट टाइम इस चैनल पर आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को शेयर बाकियों तक भी आप कर दिया करें। यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक स्टडी यूट्यूब चैनल, ये जो एक परिवार है, ऐसे में सदस्यों की संख्या आप ही हैं जो बाकियों तक शेयर करके ऐसे में बढ़ा सकते हैं, तो ये काम भी आप ऐसे में ज़रूर कर दिया करें। आपका पूरा यहाँ पर जो भी आपके सिलेबस है वो हम आप, आपका जो है वो कंप्लीट करवाएंगे। पादप जगत की बात कर लेते हैं। plant kingdom लिखा हुआ है, कहते हैं आखिर पादप जगत है क्या, पादप जगत में हम किनका अध्ययन करेंगे। इन्होंने कहा जब जब हम बात करते हैं प्लांट के बारे में, प्लांट के कितने प्रकार होते हैं, कैसे कैसे उनको कैटेगराइज करते हैं, या उनके बारे में जो भी स्टडी हम कर रहे होते हैं उसे हम बॉटनी बोल देते हैं। और जो भी चीज़ें हैं प्लांट के बारे में अध्ययन करने का विज्ञान वो बॉटनी ही कहलाता है, जिसे हम लोग हिंदी में क्या कह देते हैं, वनस्पति विज्ञान। यहाँ पर अगर हम जनक को लेकर के बात करें, थियोफ्रेस्टस, जी हाँ, जनक के बारे में अगर हम बात करते हैं तो नाम देखने को किसका मिलेगा यहाँ पर, जी माफ़ी चाहेंगे, थियोफ्रेस्टस, थियोफ्रेस्टस करके है। बाकी अगर हम बात करें पादपों का वर्गीकरण कैसे हम इसके इनको वर्गीकृत करते हैं, तो एकेलर महोदय ने 1883 में ये वर्गीकरण किया था। और अगर हम बात करें यहाँ पे तो पादप जगत को ये दो भागों में मुख्यतः बांटते हैं, एक आपके पुष्पोद्भिद वर्ग होता है, दूसरा अपुष्पोद्भिद करके लिखा हुआ है। मतलब क्या है, ये आपका पुष्प प्लस उद्भव, एक शब्द आप ऐसे जोड़ सकते हो, एक ये है जहां पर पुष्प उद्भव वाली बात ना हो। कहते हैं ये जब हम पुष्पोद्भिद पौधों को लेकर के बात करते हैं या इस वर्ग के पौधों के बारे में अगर हम बात करेंगे, ये किन किन भागों में इन्हें हम डिवाइड करते हैं, जैसे जिम्नोस्पर्म करके होता है जिसे हम नग्न बीजी बोल देते हैं, आपका एंजियोस्पर्म करके होता है जिसे हम आवृतबीजी कह देते हैं। वैसे ही यहाँ पर एंजियोस्पर्म भी आपके, उनको भी दो तरीके से डिवाइड किया हुआ है, एक आपका मोनोकॉट होता है, एक आपका डाइकॉट होता है। हिंदी में इसने बोलते हैं एकबीजपत्री और द्विबीजपत्री। हम आपको बता दें आप यही पढ़े होंगे। जो अभी मैं आपको ये बता रहा हूँ द्विबीजपत्री पौधा कौन सा है, एकबीजपत्री पौधा कौन सा है, आप ये पढ़ते आए हो। तो आवृतबीजी के ही ये दो पार्ट देखने को मिलते हैं। वही अगर हम कैटेगराइज करें अपुष्पोद्भिद वर्ग को, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा बोला हुआ है, टेरिडोफाइट करके लिखा हुआ है। वहीं थैलोफाइटा को कैसे कैसे कैटेगराइज किया है, इनके तीन भाग देखने को मिलते हैं। कौन कौन से हैं? शैवाल जिन्हें हम एल्गी बोल देते हैं, कवक फंजाई या फंगस करके आप कह देते हो, जीवाणु यानी कि बैक्टीरिया। ये तीनों हमें किस में देखने को मिलेंगे? ये हमें देखने को मिलेंगे आप पुष्पोद्भिद में, वो भी थैलोफाइटा में। आगे आपको लेकर के चलते हैं और फिर बात आती है कि आखिर ये जो क्रिप्टोगैमस करके हम इन्हें बोलते हैं अपुष्पोद्भिद पौधे, क्या हैं ये? इस वर्ग के पौधों में पुष्प तथा बीज नहीं होते हैं। इन्हें निम्न समूहों में बांटा गया है। अब देखिए, मैंने यहाँ पर बताया था ना आपको कि जहाँ पर पुष्प ना हो या पुष्प की अनुपस्थिति हो, तो पुष्प नहीं है, बीज नहीं है, ऐसे में जिन पौधों में ये चीज़ें नहीं देखने को मिलती हैं उन्हें हम अपुष्पोद्भिद में जोड़ देते हैं, क्योंकि इस आ शब्द का मतलब ही होता है क्या? नहीं। ठीक है, आपको हम आगे लेकर के चलते हैं, थैलोफाइटा की बात करते हैं। यह वनस्पति जगत का सबसे बड़ा समूह है। इस समूह के पौधों का शरीर यहाँ पर सुकाय होता है बोला हुआ है, अर्थात पौधे जड़, तना, पत्ती में विभक्त नहीं होते हैं। क्या क्या बोला हुआ है? जड़ है, तना है, पत्ती में ये विभक्त नहीं होते हैं। आगे क्या कहते हैं? कहते हैं कि इनमें संवहन ऊतक नहीं पाए जाते हैं। जब हम बात करते हैं इसके अंतर्गत कौन-कौन से आपको देखने को, उदाहरण देखने को मिलेंगे, जैसे शैवाल एल्गी हो गया। शैवाल के अध्ययन को हम लोग फाइकोलॉजी बोलते हैं। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका ये कि आखिर शैवाल के अध्ययन को study of algae is known as phycology. शैवाल प्रायः पर्णहरित युक्त संवहन ऊतक रहित आत्मपोषी यानी ऑटोट्रॉपिक होते हैं। आत्मपोषी होते हैं, खुद का पोषण करने वाले ऑटोट्रॉपिक कहलाते हैं। आप जानते हो कि जो पौधे होते हैं, जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं, वो कुछ ऐसे ही होते हैं। इनका शरीर सुकाय सदृश होता है। सुकाय का क्या मतलब है ऊपर बता चुका हूं मैं। उपयोगी शैवालों की अगर बात की जाए, कुछ बेनिफिशियल एल्गी होते हैं, जिसे भोजन के रूप में फॉरफाइरा लिखा हुआ है, अल्बा सरगासम करके लिखा है आपका, लैमिनेरिया लिखा हुआ है। आयोडीन के निर्माण में कुछ शैवालों को हम प्रयोग में लेकर के आते हैं, जिसमें से लैमिनेरिया है, फ्यूकस है और यहाँ पर एक्लोनिया करके लिखा है। आपके खाद्य निर्माण की अगर हम ऐसे में बात करते हैं तो ये आपका नॉस्टॉक है और एनाबिना कैल्प करके लिखा है। फिर बात आती है वायरस के बारे में। खोजकर्ता इवानोवास्की 1892 तंबाकू के मोज़ैक रोग पर खोज के समय ये चीज़ें देखने को मिली थी। इनकी प्रकृति सजीव और निर्जीव दोनों के बीच में होती है। हम आपको बता दें, ये सवाल बहुतायत बार पूछा गया है कि जब हम बात करते हैं सजीवों की और निर्जीवों की, उनके बीच में, उनके बीच की कड़ी के रूप में हम किन्हें जानते हैं, तो वो है वायरस, जिन्हें हिंदी में हम लोग क्या कह देते हैं, विषाणु बोल देते हैं। सर्वप्रथम स्टालिन ने 1955 में विषाणु को क्रिस्टलीय रूप में प्राप्त किया था। विषाणु के निर्जीव होने के लक्षण के बारे में भी इन्होंने बताया हुआ है कि एक कोशा रूप में नहीं होते हैं।
आपसे कहते हैं कि इनको क्रिस्टल बनाकर निर्जीव पदार्थ की भांति बोतलों में भर करके वर्षों तक रखा जा सकता है। चूँकि निर्जीव होने के इनके लक्षण है, ये बताया गया है। एक सजीव को ऐसा नहीं कर सकते। वहीं जब हम सजीव निर्जीव दोनों की बात करते हैं तो आखिर ऐसा क्या है कि हम इसे सजीव भी बोलते हैं? तो सजीव जैसे जो लक्षण है वो क्या है कि इनके न्यूक्लिक अम्ल का द्विगुणन होता है, ये एक बात बोली हुई है। फिर कहते हैं कि किसी जीवित कोशिका में पहुंचते ही ये शक, एक्टिव हो जाते हैं और एंजाइमों का संश्लेषण करने लगते हैं। तो ये जो प्रॉपर्टी बताई हुई है ये सजीव का होता है, ठीक है, जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं। आपसे कहते हैं परपोषी प्रकृति के अनुसार विषाणु जो है वो तीन प्रकार के होते हैं। पादप विषाणु, इसमें इन्होंने बताया हुआ है कि न्यूक्लिक अम्ल में आरएनए होता है। इनके न्यूक्लिक अम्ल को अगर लेकर के बात करें तो जंतु विषाणु में डीएनए कभी-कभी आरएनए भी पाया जाता है। वहीं अगर हम बैक्टीरियोफेज या फिर जीवाणु भोजी की बात करते हैं तो ये केवल जीवाणुओं पर आश्रित होते हैं, ये जीवाणुओं को मार डालते हैं। इनमें डीएनए पाया जाता है, जैसे टी टू फैज करके लिखा हुआ है। जीवाणु भोजी ही इसीलिए बोलते हैं इनको। फिर बात आती है कवक। कवक जो हम आपको पुष्पोद्भिद में बात कर रहे थे उन्हीं के उदाहरण में मिलेगा। तो कवक के अध्ययन को हम लोग माइकोलॉजी बोलते हैं। वो फाइकोलॉजी था, ये माइकोलॉजी है। कवक है, पर्णहरित है, संकेंद्रीय संवहनोतक रहित थैलोफाइट होते हैं ये। कवक में संचित भोजन ग्लाइकोजन के रूप में होता है। यही एक एक पॉइंट्स वाइज जो पॉइंट वाइज मैंने लिखा है ना, यही चीज़ें महत्वपूर्ण है। आपसे पूछ लेगा, क्या पूछेगा कि आखिर जो कवक है वो आपका अपुष्पोद्भिद में किस में देखने को मिलेगा, तो थैलोफाइट में है। इसके अध्ययन को क्या बोलते हैं, माइकोलॉजी कहते हैं, ठीक है। आपसे कहते हैं क्योंकि आपका इतना कुछ कठिन प्रकार के सवाल स्टेट पे पूछे भी नहीं जाते हैं, बस करना क्या है कि सिलेबस आपको कंप्लीट करना है। अब उनमें से भी कहाँ से पूछ ले, अब अगर आप पढ़े ही नहीं हो कि कवक के अध्ययन को माइकोलॉजी बोलते हैं तो कितना भी आसान सवाल क्यों ना हो, जब पढ़े नहीं हैं तो, तो आंसर कर ही नहीं पाएंगे। फिर तो जय बाबा भोलेनाथ है नहीं, जय माता दी लगाओ फिर अंधी बोला। आपसे कहे यहाँ पर कि आगे बोलते हैं कि इनकी कोशिका भित्ति काइटिन की बनी होती है। कवक पौधों में गंभीर रोग उत्पन्न करते हैं, ठीक है। सबसे अधिक हानि रस्ट या स्मट से होती है। पौधों में कवक के द्वारा उत्पन्न होने वाले कुछ प्रमुख रोगों के बारे में बोला हुआ है। ये सवाल यहाँ पर जब हम बात करते हैं तो अक्सर पूछ लिया जाता है। जैसे कहते हैं कि टिक्का रोग जो है वो किससे देखने को मिलता है, फंग, या कहते हैं कि मूंगफली में जो टिक्का रोग होता है वो किसके कारण होता है, बैक्टीरिया है, वायरस है, फंगस है, ऐसे ऑप्शंस में आपको दे देगा। तो ये जो स्क्रीन पर इस समय है, रट लो भाई इसे कि सरसों का जो सफ़ेद रस्ट होता है यही कवक के कारण। गेहूं का ढीला स्पट करके है, गेहूं का किटू रोग, किट्टू आलू की अगर अंगमारी की बात करें, गन्ने का लाल अपक्ष है। अपक्ष मतलब जैसे होता नहीं कि डीके होना, आप यूं समझ लीजिए छोटे छोटे भागों में या रेड कलर में उसका जो है बटना। मूंगफली का टिक्का रोग बोला है, आलू का मस्सा रोग है, धान की यहाँ पर भूरी और जो चित्ती करके बोला हुआ है यहाँ पर पछेता अंगमारी, ये सारी बीमारियां ही हैं ऐसे में जो देखने को मिलती हैं और किसके कारण है, ये सारी की सारी कवक के कारण है। प्रांकुर में डंपिंग रोग बोला हुआ है। अब यहाँ पर अगर हम मानव रोगों को लेकर के बात करें, साथ में उसके लिए जिम्मेदार जो कवक हैं वो कौन-कौन से हैं, जैसे दमा की अगर हम बात करते हैं तो दमा में आपका एस्परजिलस फ्यूमिगेटस करके लिखा है ये, ठीक है। एथलीट फुट की अगर हम बात करते हैं जानवरों को लेकर के, माफ़ी चाहेंगे एथलीट फुट बोला है तो टीनिया पैडिस करके है। खाज है आपका तो एकेरस स्कैबीज, गंजापन जो है वो टीनिया कैपिटिस। अब आप समझ गए होंगे जो गंजापन है वो इसी कवक के कारण होता है। दाद की बात की जाए तो ट्राइकोफाइटॉन लेस्कॉसाई करके लिखा है। कुछ अब हम बैक्टीरिया की बात कर लेते हैं जो अपुष्पोद्भिद में ही देखने को मिलेंगे। कहते हैं जीवाणु पादप और जंतुओं के बीच की कड़ी। अब दो चीज़ें आपको यहाँ पर मिल गई, एक सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी, वायरस होता है जिसे विषाणु बोलते हैं, ठीक है। इसमें कंफ्यूजन आपको कभी नहीं होगा कि अगर वायरस लिखा हुआ है, वायरस को अक्सर बच्चे आप में से कंफ्यूज रहते हैं कि किसको क्या बोलेंगे, ठीक है। तो वायरस वी से वायरस, वा से वायरस है ना, और वा से ये विषाणु हो जाएगा। तो कभी नहीं बोलोगे कि वायरस का मतलब विषाणु होता है और जो बैक्टीरिया बचा उसे आप बस आप जीवाणु कह दो, ठीक है। तो आपसे ये क्या बोलते हैं ऐसे में, आपसे ये क्या बोलते हैं कि पादप और जंतुओं के बीच की कड़ी जीवाणु है, वहीं अगर हम सजीव निर्जीव के बीच की कड़ी को लेकर के बात करें तो वो जो है वायरस मिलेगा हमें, विषाणु। खोज करता एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने 1683 में जो है यहाँ पर लिखा हुआ है, एरनबर्ग ने इन्हें बैक्टीरिया नाम दिया था। बैक्टीरिया नाम किसने दिया था तो वो दूसरे महोदय हैं यहाँ पर, उनके द्वारा दिया गया था। लुइस पास्चर ने 1876 में बताया कि जीवाणुओं द्वारा किण्वन प्रक्रिया होती है, फर्मेंटेशन बोलते हैं इंग्लिश में इसे। रॉबर्ट कोच ने जीवाणुओं का कृत्रिम संवर्धन किया। कृत्रिम संवर्धन मतलब आर्टिफिशियल तरीके से इसे इन्हांस करना, मैग्नीफाई करना, बढ़ाना, ठीक है। बात आती है ब्रायोफाइटा के बारे में। सबसे सरल स्थलीय पौधों का समूह है। इस प्रभाग में लगभग पच्चीस हजार जातियां शामिल हैं। इसमें संवहन ऊतक, ऊतक यानी कि जाइलम फ्लोएम जो है वो पूर्णतः उनका अभाव होता है। संवहन ऊतक जैसे संवहनीय धाराएं नहीं होती हैं, कन्वेक्शनल करंट, मतलब किसी चीज़ को एक जगह से दूसरे जगह ले जाने का ये काम कर रहे होते हैं। तो जाइलम का काम क्या होता है, जा से जाइलम, जा से जल, जल का काम पौधों में पहुंचाना सब जगह। फ्लोएम में फा से फ्लोएम होता है, फा से फूड होता है आपका, एफ से फूड होता है। तो इन चीज़ों को आप उसमें शामिल कर सकते हैं। कहते हैं इस समुदाय को वनस्पति जगत का एम्फीबिया वर्ग भी कहा जाता है। आगे कहते हैं टेरिडोफाइटा की अगर हम बात करते हैं, स्पेलिंग का विशेष ख्याल रखिएगा, पी साइलेंट है। इस समूह के पौधे नमी छायादार स्थानों, जंगली, जंगलों में या पहाड़ों पर अधिकता से पाए जाते हैं। पौधे का शरीर जड़ है, तना है, शाखा व पत्तियों में विभेदित रहता है। फिर बात आती है, अब आप पुष्पोद्भिद आप पढ़ चुके हो, बात आती है पुष्पोद्भिद पौधों को ले, को लेकर के।
जब हम इनकी बात करते हैं तो फैनरोगेमस करके लिखा हुआ है इंग्लिश में। इस समूह के पौधे पूर्ण विकसित होते हैं। इस समूह के सभी पौधों में फूल है, फल हैं, बीज हैं, ये सभी आपको देखने को मिलेंगे। और इनको जब हम कैटेगराइज करते हैं तो इन्हें दो तरीके से कैटेगराइज करते हैं। एक जिम्नोस्पर्म होता है, एक एंजियोस्पर्म या एंगियो, जो भी आप बोल लें, ठीक है। नग्न बीजी कहते हैं कि पौधे कोष्ठीय होते हैं। अगर हम नग्न बीजी जितने भी पौधों के बारे में बात करें तो कोष्ठीय होते हैं, बहुवर्षीय हैं और लंबे होते हैं, मतलब बहुवर्षीय कई वर्षों तक ऐसे में रहने वाले। इनकी मूसला जड़ें पूर्ण विकसित होती हैं। परागण क्रिया वायु द्वारा होती है। जब हम बात करते हैं पर परागण परागण की बात करते हैं, ये मरुद्भिद होते हैं। मरुद्भिद मरुस्थल वाले जो है वहाँ से पैदा होने वाले या मरुस्थल से जिनका उद्भव हुआ हो। इनके पौधे वृक्ष झाड़ी या आरोही रूप में होते हैं। कहते हैं कि वनस्पति जगत का सबसे ऊंचा पौधा, उसका नाम क्या है तो सिकोया सेम्पर विवेंस, इसी प्रकार इसी के अंतर्गत आता है। मतलब ये जो सिकोया सेम्पर विवेंस करके लिखा हुआ है, ये आपको इसी के तहत देखने को मिलेगा। किसके तहत? नग्न बीजी पादप के तहत। इसकी ऊंचाई 120 मीटर है। इसे कोस्ट रेडवुड ऑफ कैलिफोर्निया भी कहते हैं। सबसे छोटा जो है वो अनावृत बीजी पौधा जैमिया पिग्मिया होता है। तो आपको दो चीज़ें मिली, अनावृत पौधे आवृत बीजी पौधे में जो सबसे छोटा है वो क्या है और जो सबसे बड़ा है उनका क्या नाम है वो भी यहाँ पर बता दिया गया है। कहते हैं कि इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या है अगर हम जिम्नोस्पर्म को लेकर के बात करते हैं। वाष्पीय तेल बोला हुआ है। कहते हैं चीड़ के पेड़ से तारपीन का तेल, देवदार की लकड़ी से सेड्रस तेल करके लिखा हुआ है आपका, और यहाँ पर जूनिपेरस की लकड़ी से यहाँ पर सेड स्कास्ट तेल करके लिखा हुआ है, वो देखने को मिलता है या हमें प्राप्त होता है। टैनिन की बात करें, चमड़ा है, स्याही बनाने के काम में आता है। रेजिन, कुछ शंकु पौधों से रेजिन निकाला जाता है। अब पॉलिश की बात है, पेंट की बात है, आपने देखा होगा वार्निश को लेकर के बात करें तो इनका प्रयोग यहाँ पर होता है। भोजन के रूप की अगर बात करें तो यहाँ पर आपने देखा होगा साबूदाना प्रकार सागो करके लिखा है, इसलिए साइकस को हम लोग सागोपास भी बोलते हैं, क्योंकि इनके तनों से मंड निकाल करके खाने वाला साबूदाना जो है वो बनाया जाता है। लकड़ी की अगर हम बात करते हैं तो देवदार है, स्प्रूस को ले स्प्रूस को लेकर के बात करें, सिकोया, पाइन, इन सभी की लकड़ियों से फर्नीचर तैयार किए जाते हैं। ठीक है, तो जो पौधे अभी आप पढ़ रहे थे, ये जो उदाहरण में देख रहे हो आप, चीड़ है, आपके देवदार है, स्प्रूस करके है, सिकोया करके है, ये सभी के सभी आपके नग्न बीजी पादपों में शामिल होते हैं। दूसरा बात आती है, दूसरी जो है वो है आवृतबीजी एंजियोस्पर्म। इस उपसमूह के पौधों में बीज फल के अंदर होते हैं। इनके पौधों में जड़, पत्ती, फूल, फल, बीज सभी पूर्ण विकसित होते हैं। इनके दो वर्ग हैं, एक होता है आपका एकबीजपत्री और दूसरा आपको जो है वो द्विबीजपत्री देखने को मिलेगा। एकबीजपत्री की अगर हम बात करें तो कहने का मतलब है कि एक ही बीज पत्र जिनमें देखने को मिले। कुछ उदाहरण दिए हुए हैं।
जैसे हम जब बात करते हैं गेहूं है, चावल है, जो मुख्य फसलें हैं वहाँ से बहुत अच्छे से याद रखिएगा। गेहूं है, चावल है, फिर मक्का ले लें हम, ऐसे में बाजरा है, ज्वार बाजरा जिसे बोल देते हो, लहसुन, प्याज, ताड़, नारियल, खजूर, सुपारी सब लिखा हुआ है। तो ये सभी के सभी किसमें शामिल हो जाएंगे जब हम एक बीजपत्री पादप को लेकर के बात करेंगे। यहाँ पर द्विबीजपत्री पादप में क्या कहते हैं, जिन पौधों के पत्र में दो बीज होते हैं, यही सवाल बहुत बार पूछा जाता है। जो बीटीसी डीएलएड बच्चे किए हैं, बीएड वालों ने भी पढ़ा ज़रूर होगा, वहाँ पर आपका अक्सर दे दिए दे देता था विज्ञान में कि सरसों के पुष्प का वर्णन करिए, सरसों के पुष्प को बनाइए, या ये बताइए कि द्विबीजपत्री पौधा इनमें से कौन सा है, तो आप आंसर में सरसों लगा देते थे। ठीक है, तो क्या है यहाँ पर पौधों के पत्र में दो बीज होते हैं, वहाँ पर बीज पत्र एक ही, यानी पत्र में एक ही बीज था, यहाँ पर दो बीज होते हैं। मूली है, शलजम, सरसों बोला हुआ है, कपास, भिंडी, गुड़हल, बबूल, छुई मुई, कत्था, ये सारे जितने हैं आपके, कुसुम, सलाद, डहलिया, सूरजमुखी, ये सभी के सभी द्विबीजपत्री पौधों में आपको देखने को मिलेंगे। तो आपकी ये चीज़ें भी यहाँ से क्लियर हो गई होंगी कि एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री पादपों को लेकर के बात करते हैं तो आखिर क्या-क्या होते हैं। हम आपको बता दें, अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल हमारा इलेक्ट्रॉनिक स्टडी ज्वाइन नहीं किया है तो उससे आप ज़रूर जुड़ जाइए। महत्वपूर्ण अपडेट्स जो है हम यहाँ पर आपको देते रहते हैं। बाकी आप सुपर टेट शिक्षक भर्ती के कंप्लीट चौदह सब्जेक्ट आपके करंट अफेयर्स जीके जीएस के साथ में आप हार्ड कॉपी भी हमसे प्राप्त कर सकते हैं। उसके लिए आपको अस्सी इक्यासी चौहत्तर सैंतीस चौंतीस पर व्हाट्सएप करना होगा। सारी डिटेल्स यहाँ पर आपको जो है वो मिल जाएगी। यहाँ पर जब हम इतना पढ़ चुके हैं, इसके बाद अब बात आती है स्ट्रक्चर ऑफ टीथ यानी दांतों की संरचना के बारे में। जो अभी तक हम आपको ये थ्योरेटिकल चीज़ें बताते आए हैं या बता रहे हैं, हम आपको बता दें इन सभी से संबंधित क्वेश्चंस को भी हम आपको ज़रूर करवाएंगे। सारे सवाल होंगे, फिजिक्स के भी होंगे, केमिस्ट्री के भी होंगे और बायोलॉजी के भी आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, प्रीवियस पेपर में कैसा सवाल आया था उसी के हिसाब से वो भी करवाने के साथ साथ सवाल कैसे आते हैं उनके बारे में भी हम बात करेंगे। तो ये जो आपका लिखा हुआ है दांतों की संरचना कि क्या है ये चीज़ें, दांतों की संरचना में कौन-कौन से आपके बिंदु, कौन-कौन सी चीज़ें हमें देखने को मिलने वाली हैं, अगले वीडियो में इसे हम लेकर के बात करेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। शेयर ज़रूर कर दीजिएगा बाकियों के साथ में भी। शुक्रिया आप सभी का। Thank you.